Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जिसमें मूल विधि, संविधान, इन सभी के क्वेश्चंस को शामिल किया गया है, जैसा कि आपके एग्जाम UPSI में आना है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, जिला मुख्यालय बलिया शहर महर्षि का जन्म और कार्यस्थल माना जाता है। तो बलिया में किस महर्षि का जन्म हुआ था? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? जिला मुख्यालय बलिया शहर में महर्षि भृगु का जन्म हुआ था। यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, सर आपके सामने, 1795 और 1804 के बंगाल विनियमों अधिनियमों ने फिल इन द ब्लैंक्स घोषित किया था। तो 1795 और 1804 के बंगाल विनियमन अधिनियम अधिनियमों ने कन्या हत्या को अवैध घोषित किया था। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। चोटी साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान पालक्काड़ में सबसे ऊंची चोटी क्या है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अन्नामुड़ाई। अन्नामुड़ी जो है ये अन्नामुड़ाई चोटी साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान में है, जो कि पालक्कड़ में सबसे ऊंची चोटी है। यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। एग्जामिनर क्वेश्चंस को आपको बहुत घुमा करके पूछ रहा है। आप लोग कहते हैं UPSI लेवल, UPSI लेवल लेकर के आओ, अब आ गया देखो जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वयस्क व्यक्ति में लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या कितनी होती है? मिलियंस में है, ध्यान रखना, वो भी आयतन में बताया गया है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा सर? 4.6 से 6.2 मिलियंस। यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। Next question, fill in the blanks में प्रचुर मात्रा में विटामिन, खनिज, beta carotene, vitamin C, folate, iron, magnesium, carotenoid, phytochemical और प्रतिऑक्सीकारक पाए जाते हैं किसमें? तो ये सभी चीज चीज़ें किसमें पाई जाती हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा गहरे हरे रंग का पत्तेदार साग, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि फिल इन द ब्लैंक्स के प्रति ऑक्सीकारक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो मानव शरीर को स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं। तो अमीनो एसिड में प्रतिऑक्सीकारक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो मानव शरीर को स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। एक एकड़ में कितने गज होते हैं? बढ़िया क्वेश्चन।
एक एकड़ में कितने गज होते हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 4840 वर्ग गज, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अगर हेक्टेयर की बात करें तो zero point four zero four seven hectare, ये भी याद कर लो, पूछा जाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष हुई थी? हम बात कर रहे हैं स्थापना की, तो स्थापना हुई थी अप्रैल 1935 में, जबकि इसका जो राष्ट्रीयकरण है वो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, ध्यान रखना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो राजकीय पक्षी कौन सा है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा सारस या क्रौंच। राष्ट्रीय राजकीय पशु है आपका बारहसिंगा, राजकीय वृक्ष है आपका अशोक और राजकीय पुष्प है आपका पलाश, जिसको हम ढाक का वृक्ष पुष्प भी कहते हैं। किस राज्य सरकार द्वारा सबसे पहले किसानों के लिए प्रमाणित बीज पर प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण की सुविधा प्रारंभ की गई थी? किस राज्य सरकार के द्वारा? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। कब की गई थी? 2015 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तो दूसरा option correct. Next question से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप Unacademy पर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर जो आने वाले हैं, चाहे UPSI, यूपी लेखपाल, यूपी ट्रिपल एस सी, इन सभी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो इससे अच्छा मौका आपके पास नहीं होगा। 19, 20 और 21 अप्रैल को आपके लिए क्या ऑफर है? सबसे बढ़िया ऑफर है कि अगर आप एक साल का पर subscription को परचेस करते हैं तो आपको 2 मंथ का एडिशनल subscription जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा, यानी कि एक साल के साथ 14 मंथ, यानी कि टोटल 12 मंथ तो ये होगा, 2 मंथ का subscription फ्री, टोटल 14 मंथ को आप Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म को एक्सेस कर पाएंगे। अगर आप इस कोई भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दे रहा हूं, तो आराम से आप इस subscription को परचेस कर सकते हैं और अपने किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी Unacademy के साथ बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस। और कोर्स को परचेस करते के समय ध्यान रखना, Refrral Code की जगह अपने चैनल का नाम INDIANSTUDY अप्लाई करोगे तभी जाके आपको ये ऑफर मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको कि किसी ग्राम पंचायत द्वारा उप प्रधान को पद से हटाने के लिए कम से कम कितने पंचायत सदस्यों का समर्थन आवश्यक है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 2/3, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट। किस शहर को अभी तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया? जल्दी बताओ किस शहर को? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? मुजफ्फरनगर। मुजफ्फरनगर तो हो गया, अलीगढ़ नहीं है अब। हाँ अलीगढ़, अलीगढ़ को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल नहीं किया गया है, तो अलीगढ़ को शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में पूरे देश भर में 24 स्थल शामिल हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश के 8 जनपद हैं। कौन कौन से? मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, बागपत, हापुड़, शामली, मुजफ्फरनगर, ये सभी शामिल हैं, ठीक है। अलीगढ़ नहीं है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। जो जींद और करनाल, करनाल जो है ये आपका हरियाणा का है जो इसमें शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि एक फरार अपराधी वह अपराधी होता है जो, तो एक फरार अपराधी वह अपराधी होता है जो जिसके विरुद्ध धारा बयासी सीआरपीसी के अंतर्गत उद्घोषणा जारी की जा चुकी हो। तो चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से किसने कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला? तो किसने नहीं संभाला? सही आंसर हो जाएगा बीपी सिंह। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बीपी सिंह जो थे प्रधानमंत्री थे, लेकिन उप प्रधानमंत्री कभी नहीं रहे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किसी विधानसभा में भारत के संविधान के अनुसार कम से कम और अधिक से अधिक कितने सदस्य हो सकते हैं? अगर हम विधानसभा की बात करें कम से कम में, तो कम से कम हो सकते हैं आपके कितने दोस्तों? 60, और अधिक से अधिक हो सकते हैं आपके 500। और विधानसभा जो है वो किस आर्टिकल में निहित है? आर्टिकल 170 में, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जबकि देखो कम से कम में साठ और 500 हैं, लेकिन हम आपको बता दें सिक्किम और गोवा जो है ये अपवाद की श्रेणी में आते हैं। क्यों? क्योंकि सिक्किम में 32 हैं कम से कम सीटें और गोवा में 40 हैं, ये दोनों अपवाद की श्रेणी में आते हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कंप्यूटर नेटवर्क में क्या अद्वितीय नहीं होता है? जल्दी बताओ। तो आपका सही आंसर हो जाएगा वर्क ग्रुप का नाम, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर प्रणाली में सीडी रोम द्वारा क्या दर्शाया जाता है? जल्दी बताओ, सीडी रोम द्वारा क्या दर्शाया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्टिकल डिस्क, पहला ऑप्शन करेक्ट। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की कंप्यूटर फाइल को किस प्रकार नाम दिया जाता है? तो किस प्रकार नाम दिया जाता है? एक्सेल इसमें आपको जरूर मिलेगा, डॉट एक्सेल एस। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? लाइनस एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डॉस भी है, यूनिक्स भी है, एम एस वर्ड नहीं है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एम एस वर्ड जो है ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, जबकि ये एक प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है? जल्दी बताओ। इनपुट डिवाइस में देखो कीबोर्ड आता है, ठीक है, उसके बाद माउस आता है, स्कैनर आता है, जॉयस्टिक आती है, ये सभी इनपुट डिवाइस में आती हैं, ठीक है। जबकि जो आपका दिया हुआ है प्रिंटर, प्रिंटर जो है वो एक आउटपुट डिवाइस है जिसमें प्रिंटर, मॉनिटर, स्पीकर ये सभी शामिल हैं। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी बताओ। तो विश्व जनसंख्या दिवस हम प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को मनाते हैं। कब सर? 11 जुलाई को। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? जल्दी बताओ। निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका फेफड़ों को, पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, निम्नलिखित में से सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है जिसके पास सबसे ज्यादा सीमाएं हैं?
तो कौन सा देश है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा चाइना। क्यों? क्योंकि चाइना देश की सीमा जो है वो चौदह देशों से लगती है, तो याद रखना। मानव रक्त में प्लाज्मा की लगभग कितनी मात्रा होती है? जल्दी बताओ। मानव रक्त में प्लाज्मा की लगभग कितनी मात्रा होती है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पचपन से साठ परसेंट, जबकि पैंतालीस परसेंट भाग जो है ये रक्त कोशिकाओं का होता है। पंडित रवि कुमार सॉरी पंडित सभी को शिव कुमार शर्मा का संबंध संगीत के किस वाद्य यंत्र से है? तो शिव कुमार शर्मा क्या बजाते थे? संतूर। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे सिंपल भी है। तो कौन सा है? भारत रत्न। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले अपना त्यागपत्र किसको सौंपते हैं? तो देखो, भारत का राष्ट्रपति हो चाहे उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को देता है। तो फिलहाल दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन थे उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष? पुरुषोत्तम दास टंडन, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है? हम बात कर रहे हैं दक्षिणी छोर की। तो देखो, दक्षिण में अगर हम बात करें तो दक्षिणी छोर है आपका इंदिरा पॉइंट। अगर हम उत्तर की बात करें तो उत्तर है आपका इंदिरा कॉल। अगर हम पूर्व की बात करें तो पूर्व में आपके किबीतू, ठीक है, और एक और है बलांगू। तो दोनों में ही बहुत कम डिफरेंस है, चाहे किबीतू दिख जाए आपको अरुणाचल प्रदेश में ही है दोनों, और एक बलांगू, बात बराबर है। और अगर हम बात करें पश्चिम की तो पश्चिम में है गुजरात में, ठीक है, कैप को गुजरात में आपका सरक्रीक, क्या है सर? सरक्रीक, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा इंदिरा पॉइंट, चौथा ऑप्शन करेक्ट। चारों ही बता दिए मैंने। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा सी चक्र, सी का मतलब चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक अभियोजक निम्नलिखित में से किसके अधीन कार्य करता है? जल्दी बताओ। लोक अभियोजक निम्नलिखित में से किसके अधीन काम करता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा डी जी प्राजिक्यूशन, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर आपके सामने, किशोर न्याय बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2000 के अधीन देखरेख और संरक्षण की आवश्यकता वाले किसी बालक को निम्नलिखित में से किसके द्वारा बालक कल्याण समिति के समक्ष पेश किया जा सकता है या किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर 72। तो आपका सही आंसर हो जाएगा किसी के द्वारा नहीं, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट, क्योंकि किशोर न्याय अधिनियम दो हज़ार दो हज़ार के अंतर्गत देखरेख और संरक्षण की आवश्यकता वाले किसी बालक को पुलिस अधिकारी, लोक सेवा, सामाजिक कार्यकर्ता या लोकात्मक से अभिभूत कोई नागरिक द्वारा बालक कल्याण समिति के समक्ष पेश किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, निम्नलिखित में से एक संवैधानिक निकाय है जिसे अनुसूचित जातियों के शोषण के खिलाफ सुरक्षा उपायों को प्रदान करने और उनके सामाजिक, शैक्षिक, आर्थिक और सांस्कृतिक हितों को बढ़ावा देने और उनकी रक्षा करने के उद्देश्य से स्थापित किया जाएगा या स्थापित किया गया है।
कौन सा संवैधानिक निकाय? तो आपका सही आंसर हो जाएगा अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की भाषा सभी पुरुषों को समान बनाया गया है, ये सभी मनुष्यों को समान बनाया गया है में बदलने के लिए कौन जिम्मेदार था? जल्दी बताओ। ये भाषा जो थी लेकिन अब ये हो गई है, इसको बदलने के लिए जिम्मेदार कौन था, ये हमसे पूछा गया है। तो सही आंसर हो जाएगा हंसा मेहता, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। इस यातायात संकेत का अर्थ बताइए, ये कौन सा यातायात संकेत है, जल्दी बताओ। इस यातायात संकेत का अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा आगे बस डिपो है या बस स्टॉप है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। 1980 के दशक की शुरुआत में बिहार में जंगल बचाओ आंदोलन शुरू हुआ और बाद में झारखंड और उड़ीसा जैसे राज्यों में फैल गया। तब बिहार सरकार ने प्राकृतिक साल वन के स्थान पर फिल इन द ब्लैंक्स उपजाने का फैसला किया, फैसला लिया। तब सिंहभूम जिले के आदिवासियों ने सरकार के इस फैसले का विरोध करते हुए आंदोलन शुरू किया। उस आंदोलन का नाम आपको बताना है, क्वेश्चन नंबर 76। तो सही आंसर हो जाएगा सागवान बागान, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी आयकर की गणना के लिए कुल आय में कटौती नहीं होगी? निम्नलिखित में से कौन सी आयकर की गणना के लिए कुल आय में कटौती नहीं होगी? तो सही आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज, पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 के अनुसार सरकारें जिन उद्देश्यों से भूमि अधिग्रहण कर सकती हैं वे वे उद्देश्य कौन-कौन से हो सकते हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा निर्धन एवं भूमिहीन लोगों के लिए आवास परियोजनाएं। दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। ये दूसरा पॉइंट है ना कि दूसरा ऑप्शन, ठीक है। पहला पॉइंट आपके सामने ये था कि प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए परियोजनाएं या निर्धन एवं भूमिहीन लोगों के लिए आवास परियोजनाएं। तो यहाँ पर ए और बी दोनों सही हैं, पहला ही ऑप्शन करेक्ट, दोनों ही पॉइंट जो हैं वो आपके बिल्कुल करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूचना का अधिकार जिसको हम आरटीआई कहते हैं, अधिनियम की कौन सी धारा केंद्रीय सूचना आयोग के साथ साथ राज्य सूचना आयोग को भी यह अधिकार देती है कि वह सरकारी प्राधिकरण, लोक सूचना अधिकारी एवं प्रथम अपीलीय प्राधिकरण के विरुद्ध शिकायतों को भी जांच कर सके? कौन सी धारा कहती है सू, सूचना प्राधिकरण अधिनियम की? तो सही आंसर हो जाएगा धारा 18, चौथा ऑप्शन करेक्ट। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी एवं प्रबंधन संस्थान केरल द्वारा विकसित मोबाइल ऐप का नाम क्या है? तो उस मोबाइल ऐप का नाम आपको बताना है, ठीक है। छेचम ऐप, किसान सुविधा ऐप, एम किसान ऐप या एग्री मार्केट ऐप। तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, सिंपल क्वेश्चंस है। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज के इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करवा दिए। वीडियो कैसी लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।